बेतिया में नगर निकाय चुनाव में रोडशो के बाद भुजपूरी अभिनेत्री अक्षुरा सिंग को भीर ने घीर लिया भीर सेलफी की डिमांड कड़े लग गई भीर इतनी बढ़ गई की कार से उतर कर अक्षुरा सिंग को स्कूटी से भागना पड़ गया प्रत्याश्री के पती रोहित सिकारिया खुद स्कूटी चला रहे थे पीछे अक्षुरा सिंग बैठी हुई नजर आ रही थी इस कूटी के पीछे पीछे लोग दौर रहे थे ऐसा लग रहा था जैसे शूटिंग चल रही हो मामला रविबार का है इसका बीडियो भी सामने आ गया है अक्षरा सिंग बेतिया नगर निगम चुनाओ में मेरपद की प्रत्याश्री गडिमा देवी सिकारिया के पक्ष में प्रचार करने पहुँचे थी सिंगर गोलू राजा भी थे इसी दौरान अक्षरा सिंग का काफिला पोखर भिंडा गाउं में पहुँचा रोड शोख हत्म होने के बाद वह गाड़ी से नीचे उतर गई गाड़ी से नीचे उतरते ही प्रश्चनसकों की भीर उनकी तरफ तूट पड़ी अक्षरा सिंग की एक जलक पाने और सिल्फी लेने के लिए प्रश्चनसक एक दूसरे को धकेल कर अभिनेतरी तक पहुँचना चाह रहे थे भीर से निकलने के दौरान अक्षरा के चपल भी खुल गए बढ़ती भीर को देखकर प्रत्याश्री के पती रोहित सिकाडिया ने अक्षरा सिंग को स्कूटी पर बिठा लिया और प्रश्चनसकों से बचाने के लिए उसे लेकर भागने लग गये नंगे पाउ अक्षरा सिंग स्कूटी के पीछे चेहरा चिपाय बैठी दिखी जबकि पीछे पीछे प्रश्चनसक दोडने लगे किसी तरह से प्रत्याश्री पती अक्षरा सिंग को बचा कर बेतिया ले आए भोजपूरी इंडस्ट्री के स्टार कही जाने वाली अभिनेत्रे अक्षरा सिंग और गायक गोलू राजा ने रविबार के दिन बेतिया नगर निगम के मेरपद के प्रत्याश्री गडिमा देवी सिकारिया के पक्ष में चुनाओ प्रचार किया दोनों कलाकारों ने रविबार की सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक बेतिया नगर निगम शेत्रों में रोड शो किया प्रत्याश्री गडिमा देवी सिकारिया के पक्ष में लोगों से वोट करने की अपील भी की जुरो दिक्षान से करो फ्री खुद को स्ट्रेस से